Test मैच आखिरी है, लेकिन पहले दिन काफी हद तक पता चल गया जी क्या होने वाला है। एक तो इंग्लैंड ने टॉस जीता, अच्छी विकेट थी, इस विकेट की कोई शिकायत भी नहीं थी, और इंग्लैंड ने सात स्पेशलिस्ट बैट्समैन और एक विकेट कीपर यानी कि आठ बल्लेबाजों के साथ गैम्बल लिया, यानी कि इस मैच में वो सिर्फ तीन स्पेशलिस्ट गेंदबाजों के साथ खेल रहे हैं और टेस्ट क्रिकेट में ऐसा बड़ा रेयर है। लेकिन जब आप टॉस जीत के बैटिंग करते हैं और आपके तीस पर तीन आउट हो जाते हैं, खासतौर से ऐसी विकेट पर जहां पर स्पिनर का गेंद कोबरा की तरह नहीं घूम रहा था। सिबली और जैक क्रॉली ने अपनी विकेटें फेंकी, ऐसा लग रहा था कि वो इस टेस्ट मैच में नहीं बल्कि पिछले टेस्ट मैच की विकेट पर बैटिंग कर रहे थे, और वहां से इंग्लैंड की वापसी के दरवाजे लग रहा था कि लगभग लगभग बंद हैं। हालांकि Ben Stokes या पोप या नीचे आकर लॉरेंस ने रन जरूर बनाए, लेकिन दो सौ पांच रन अगर आप India में आके पहले बनाते हैं तो आप मैच जीतने के बारे में नहीं सोच सकते। यहां से अगर इंग्लैंड ने मैच जीतना है तो भारत को बहुत बुरा खेलना होगा, जिसके इम्कानात बहुत कम हैं। लेकिन भारत इस मैच को पूरी तरह अपने काबू में कर चुका है। आज विकेट अच्छा था, लेकिन कल आप देखेंगे स्पिनर का गेंद और ग्रिप होगा, परसों थोड़ा और ज्यादा ग्रिप होगा, और अगर चौथे दिन तक यह मैच जाता है थोड़ा और ज्यादा ग्रिप होगा। हालांकि भारत को नुकसान यह है कि उन्होंने चौथी बैटिंग करनी है, लेकिन अगर दूसरी दिन भारत पहली पारी में इतने रन बना देता है कि अब चौथी पारी की फिक्र नहीं है, तो फिर उसके बाद इंग्लैंड इस मैच में वापसी कर ही नहीं सकता। तो Rohit Sharma जिस तरह चौबीस एक आउट पे खेलते दिखे हैं, उन्होंने पेशेंस दिखाई है। साफ तौर पर वो पहले दिन शाम को इंग्लैंड के बल्लेबाजों को, गेंदबाजों को कह रहे थे कि मैं कल की तैयारी कर रहा हूं, कल सुबह बात करेंगे। पुजारा मेरिट पर खेले हैं और पुजारा की लंबी इनिंग भी एक ड्यू है, और यह विकेट शायद उनको सूट करती है। सूट इसलिए करती है क्योंकि गेंद आ रहा है, गेंद ऊपर नीचे नहीं हो रहा और गेंद इतना ज्यादा टर्न नहीं हो रहा, और पुजारा ने आगे पीछे दोनों तरफ जाकर शॉट खेले हैं और चौबीस एक आउट। अब कल जाहिर तौर पर पहला आधा घंटा इंपॉर्टेंट रहेगा ही रहेगा, लेकिन मुझे लगता है कि Rohit Sharma, पुजारा, Virat Kohli, रहाणे, ऋषभ पंत ये इस मौके को छोड़ने नहीं वाले। अगर भारत पहली इनिंग में तीन सौ रन भी बनाता है तो भी इस मैच को जीतेगा, लेकिन मुझे संभव लगता है कि भारत जो है वो कल पूरा दिन बैटिंग करके परसों भी थोड़ी देर बैटिंग करना चाहेगा। आइडियली आहिस्ता आहिस्ता इंग्लैंड को पूरी तरह से एलिमिनेट ही कर दिया जाए, और यहां से अगर भारत चार सौ रन बनाए तो मुझे ज्यादा हैरानी नहीं होगी। लेकिन आप DAFA News पर जाकर कई सारी प्रेडिक्शंस कर सकते हैं, मसलन वही India तीन सौ, साढ़े तीन सौ या चार सौ। कहीं ऐसा तो नहीं कि इंग्लैंड India को दो सौ आउट कर दे। ये तमाम तरह की प्रेडिक्शंस हैं। पहले सेशन में कितनी विकेटें गिरेंगी, दो या तीन या फिर कोई भी नहीं। Rohit Sharma का एक और सौ आ रहा है कि नहीं आ रहा, और Virat Kohli का सौ का सूखा टूट रहा है कि नहीं टूट रहा, पुजारा कितने रन बनाएंगे, रहाणे कितने रन बनाएंगे, एंडरसन विकेटें लेंगे कि नहीं लेंगे। ये तमाम तरह के जो DAFA News पर जाकर आप प्रेडिक्शंस करते हैं उनकी वेबसाइट पे, ये आपको इनाम दिलाती हैं। एक iPhone 12 है, बम्पर इनाम, दो सोने के सिक्के हैं और पाँच पाँच हज़ार के दस इनाम है। उसके अलावा लाखों रुपए के इनाम आप जब जाकर कॉन्टेस्ट खेलते हैं तो आपको मिलते ही हैं। बाकी इस टेस्ट मैच के मुतल्लिक कोई भी सवाल हो, कोई भी ऑब्जर्वेशन हो, आप सीधा ठक करके मुझे मेरे ट्विटर Vikrant Gupta 73 या फिर इंस्टाग्राम विक्रांत डॉट गुप्ता 73 पे भेजिए, लेकिन आस्क स्पोर्ट्स तक हैशटैग लगाने के साथ। स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, तमाम खबरें आपको यहीं पर मिलती हैं।